शिक्षक बहाली काउंसलिंग को लेकर पटना से इस वक्त की बड़ी अपडेट आ रही है। बिहार शिक्षक बहाली प्रथम चरण और द्वितीय चरण के ऐसे अनुशंसित अभ्यर्थी जिन्होंने अभी तक अपना ज्वाइनिंग लेटर नहीं लिया है या काउंसलिंग नहीं कराई है, तो ऐसे अभ्यर्थियों को 31 जनवरी तक का ये अंतिम मौका दिया गया है। अनुशंसित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग 31 जनवरी तक कराई जाएगी। शिक्षा विभाग ने बिहार लोक सेवा आयोग के प्रथम चरण और दूसरे चरण यानी कि टीआरई वन और टीआरई टू के ऐसे शिक्षक अभ्यर्थियों को आवंटित जिलों में काउंसलिंग कराने और औपबंधिक नियुक्ति पत्र प्राप्त करने की जो लास्ट डेट है वो 31 जनवरी तय कर दी है। बिहार माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने इस आशय की सूचना जारी की है। सूत्रों के मुताबिक ऐसे अभी कुछ हजार अनुशंसित हैं जिन्होंने अभी तक काउंसलिंग नहीं कराई है, यहाँ तक कि उन्होंने अपना प्रोविजनल ज्वाइनिंग लेटर भी लेना जरूरी नहीं समझा है। विभाग ऐसे शिक्षकों को इन औपचारिकताओं की पूर्ति के लिए एक और अंतिम मौका देना चाहता है। इसी मंशा के अनुरूप इन औपचारिकताओं को पूरा करने के लिए नई डेट घोषित कर दी गई है। इससे पहले 2 जनवरी को माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने विद्यालय अध्यापकों को चार खास कैटेगरी के शिक्षकों को अल्टीमेटम जारी किए थे। योगदान करना का ये अल्टीमेटम सात दिनों का है। तो अब 31 जनवरी तक सभी छूटे हुए शिक्षक अभ्यर्थी अपनी काउंसलिंग करा सकते हैं, अपना ज्वाइनिंग लेटर दे ले सकते हैं। इस वीडियो को शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.